चिंता करने से समस्याओं का समधान नहीं निकलता कई साल पहले एक बाबा गाओं में आये और कई लोग अपने दुखों का समधान पूचने उनके पास गए बाबा ने आराम से सब के फरिशानियों का हल बताया और सभी को कहा कि सन्याप रखो और महनत करो एक महिना तो ऐसा आराम से चलता रहा फिर लोग हर बार उसे समस्या के बारे में शिकायत करने आने लगे बाबा ने सोचा कि कुछ कर रहा पड़ेगा उन्होंने सबको एक पेड के नीचे बुलाया और एक दिन उसने उन्हें एक चुटकुला सुनाया और सभी लोग हसी में चुप उठें कुछ समय बादुरों ने उन्हें वही चुटकुला सुनाया और उन्हें से कुछ ही मुस्कुराए जब उसने तीसरी बार वही चुटकुला सुनाया तो कोई भी नहीं हसा बाबा मुस्कुराए और बोले जैसे तुम बार-बार एक ही मचाख में हस नहीं सकते वैसे ही एक समस्या पर बार-बार रोकर क्यों रह रहे हो इससे हमें क्या सीख मिलती है कि चिंता करने से आपकी समस्याओं का समाधान नहीं होगा थैंक्यू पूर वाचिंग